नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे, जी हाँ दोस्तों, बीपीएससी की तरफ से एक जो नई नोटिस जारी की गई है उस अपडेट को भी हम आपके सामने रखेंगे। देख सकते हैं, बिहार लोक सेवा आयोग आवश्यक सूचना। जी हाँ दोस्तों, अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा टीआरई 2.0 को लेकर। तो देखिए दोस्तों, आज से हमारा पेपर शुरू हो चुका है। जी हाँ, आज से 7 दिसंबर से हमारा एग्जाम शुरू हो चुका है। आज के दिन का पेपर भी हो चुका है। देखिए पेपर कैसा आया। देखिए पेपर हमेशा उस तरह बनाया जाता है कि कुछ क्वेश्चन इजी रखे जाए, कुछ मीडियम और कुछ हार्ड। ठीक है, तो पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। और देखिए यहाँ पर क्या बात रखी गई उसको भी देखेंगे। लेकिन बिहार में 22,000 शिक्षक अयोग्य घोषित कर दिए गए। छठे चरण में नियुक्ति 22,000 बीएड डिग्री धारक प्राइमरी शिक्षकों की जाएगी नौकरी, पटना हाई कोर्ट ने ठहराया अयोग्य। तो दोस्त यहाँ पर डीएलएड छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी हो जाती है। देखिए हर बार आजकल डीएलएड छात्रों का बोलबाला चल रहा है। 2023 स्पेशली बीएड छात्रों के लिए तो हम कहेंगे बेहद खराब साल गया है। ठीक है, तो पूरी अपडेट हम इस वीडियो में ही देखेंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, नई वैकेंसी को लेकर क्या अपडेट है, नई शिक्षक भर्ती को लेकर और आने वाले समय में क्या क्या नया देखने को मिलेगा, सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। लेकिन दोस्तों जिन बच्चों ने सीटेट के लिए ऑनलाइन आवेदन किया है उसके लिए दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर है, जो सार्वजनिक सूचना जारी की गई थी या पब्लिक नोटिस हम कह सकते हैं सीटेट की तरफ से। तो वहां पर एक बात रखी गई थी, जो आपका ऑनलाइन करेक्शन चल रहा है, फॉर्म में सुधार कर सकते हैं, वो 4 दिसंबर से शुरू होकर 8 दिसंबर तक डेट है। ठीक है, तो इसमें आप क्या सुधार सकते हैं, इस अवधि के दौरान उम्मीदवार अपना विवरण, पाठ्यक्रम और परीक्षा सर, जी हाँ दोस्तों, एग्जाम सिटी अगर आप बदलना चाहते हैं तो अभी आपके पास एक विकल्प बचा है, एक मौका है। 8 तारीख के बाद आप ये नहीं कर पाएंगे, इसको जरा देख लीजिएगा। ठीक है ना, ये बिल्कुल लास्ट है, इसके बाद कोई डेट एक्सटेंड यहाँ पर नहीं होगी। तो जरा इस अपडेट को देखते हैं। बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति परीक्षा देखिए आज से शुरू हो चुकी है। आज का पहले दिन का पेपर भी कंप्लीट हो चुका है। तो जो बच्चे पेपर देने गए, ठीक है, सभी बच्चों का पेपर बढ़िया गया इस बार। ठीक है, तो देखिए होता क्या है ना कि पेपर बहुत कठिन नहीं बनाया जाता। देखिए आपकी तैयारी कैसी थी, इंपॉर्टेंट ये होता है। अगर आपने तैयारी बिल्कुल नहीं कर रखी तो आपका पेपर डेफिनेटली खराब जाएगा। अगर आपकी तैयारी कुछ हद तक है तो एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। बिहार में बीएड पास 22,000 शिक्षकों को हाई कोर्ट से झटका लगा, कहा कक्षा 1 से 5 के लिए योग्य नहीं है। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शिक्षा विभाग को अब अपील में जाना चाहिए। एक्सपर्ट का व्यू जो है कि देख सकते हैं, क्योंकि मामला दोस्तों अभी सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। बाकी देखते हैं सरकार यहाँ पर क्या करती है, क्या कदम उठाती है। छठे चरण में नियुक्त शिक्षकों के पद नए सिरे से भरने होंगे। ठीक है, कोर्ट ने कहा कि सरकार ने छठे चरण में कक्षा 1 से 5 के लिए जिन बीएड पास उम्मीदवारों की नियुक्ति की है उसे अब नए सिरे से भरना होगा। सरकार को एनसीटीई की ओर से वर्ष 2010 में जारी मूल अधिसूचना के अनुसार योग्य उम्मीदवारों को ही नियुक्ति करना होगा। राज्य सरकार को यह भी निर्णय लेना होगा कि जो पद रिक्त हो हो रहे हैं उनको कैसे भरा जाए। ठीक है, ये दोस्तों इंपॉर्टेंट बात है। तो डीएलएड छात्रों की संख्या कम नहीं, आपको पता है। ठीक है, तो बच्चे अपनी नौकरी कहीं ना कहीं एडजस्ट करा लेंगे, लेकिन यहाँ पर यही कह सकते हैं कि बीएड छात्रों को बड़ा झटका लगा है। ठीक है, तो देख सकते हैं एक्सपर्ट का व्यू लिया जा सकता है आने वाले समय में। तो देखिए दोस्तों, अतुल सर का क्या कोई नया ट्वीट है उसको भी जरा देखते हैं पहले। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, अतुल प्रसाद सर, ये ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है। तो यहाँ पर फिलहाल देखिए 20 घंटे पहले इनका ट्वीट आया था, उसके बाद अभी तक इन्होंने कोई नया ट्वीट नहीं किया। ठीक है, अभी नई भर्ती भी आनी है, देखिए अभी तैयार रहिए। जो बच्चे बीपीएससी की तैयारी में लगे ना, एक बात आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में आपको एक बड़ी वैकेंसी में सम्मिलित होना है आने वाले समय में। ठीक है, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होना तो वेट एंड वॉच, यही पॉलिसी है और आपके पास कोई विकल्प नहीं है। और जिन बच्चों का सीटेट अपेयरिंग रह गया था, डीएलएड अपेयरिंग या बीएड, इस बार तो आप वैकेंसी में सम्मिलित नहीं हो पाए, लेकिन आने वाली वैकेंसी में आपको मौका मिलेगा। ठीक है, तो तैयारी में लगे रहिए। बाकी दोस्तों देखते हैं आने वाले समय में बीएड छात्रों के साथ क्या होता है। उत्तर प्रदेश के स्पेशली उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, क्या यहाँ से भी बीएड के छात्रों को बाहर किया जा सकता है? देखिए यहाँ पर अपडेट तो यही आई थी कि बीएड के छात्र फिलहाल सुरक्षित हैं, लेकिन मामला जब कोर्ट में जाता है तो भैया जब कोर्ट से अपडेट आती है ना तो कुछ भी हो सकता है। आपको बता दें एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्रों का समायोजन निरस्त हुआ था। उस समय जिस दिन तक कोर्ट का फैसला नहीं आया था कोई नहीं कह सकता था कि इतनी बड़ी संख्या में शिक्षा मित्रों को नौकरी से निकाला जाएगा। ठीक है, सहायक पद से उनको हटाकर फिर शिक्षा मित्र ही कर दिया गया, जहां उनकी सैलरी चालीस से पैंतालीस हजार पहुंच चुकी थी, बाद में सैलरी घट के रात दस हजार पर है। तो आप सोचिए कितना बड़ा नुकसान उन शिक्षा मित्रों को देखना पड़ा। तो कुछ भी हो सकता है। देखिए जब डीएलएड और बीएड का मामला भी कोर्ट से आया था तो उस समय तक किसी बीएड छात्र को ऐसा नहीं लगता था कि बीएड को बाहर कर दिया जाएगा। यही लग रहा था कि डीएलएड छात्रों को प्रायोरिटी दी जा सकती है, लेकिन पूरी तरीके से बाहर बीएड को नहीं किया जाएगा। लेकिन कोर्ट का फैसला बिल्कुल क्लियर कट में आ गया कि बीएड के छात्र आने वाले किसी भी वैकेंसी में जो प्राइमरी लेवल पर होगी उसमें सम्मिलित अब नहीं हो पाएंगे। ठीक है, और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होता है आपको पता है वो पूरे देश में मान्य होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ यूपी में मान्य है, बिहार में मान्य है, ऐसा नहीं है। तो सीटेट जनवरी की जो सार्वजनिक सूचना थी उसको हमने कवर कर लिया, संशोधित पाठ्यक्रम, ठीक है, परीक्षा मतलब कार्यक्रम। और कमेंट बॉक्स में दोस्तों लिंक दिया गया जहां से आप लोग अपना बीपीएससी का admit card डाउनलोड कर सकते हैं। फाइनल admit card होना चाहिए आपके पास। और दोस्तों देखिए तैयारी से जाइएगा, और अगर आपकी टिकट नहीं तो टिकट पहले देख लीजिए, क्योंकि बिहार काफ़ी दूर है आपके, मतलब अगर आप बिहार के ही हैं निवासी तो कोई दिक्कत नहीं है। जो बच्चे उत्तर प्रदेश या किसी अन्य राज्य से जा रहे हैं, ठीक है, अपनी टिकट्स थोड़ा देख लीजिएगा कैसे हमें पहुंचना है और कहाँ पर होटल में स्टे करना, जो भी। देखिए पूरी एक तैयारी से जाते हैं ना तो सही रहता है, नहीं तो इतने लंबे सफ़र में आप लोग थक जाते हैं, कोई बच्चा बीमार पड़ जाता है, ठंड का समय है, तो सारी तैयारी अच्छे से रखिएगा। बाकी जो भी अपडेट आती है अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। और ये देखिए बीएड छात्रों के लिए जैसा हमने बोला कि एक बड़ा दिन था कि उनको मतलब ये बहुत ही बड़ी खबर है कि सीधे दोस्तों निकाला जा रहा है। ये वैकेंसी आज की नहीं है। देखिए इंपॉर्टेंट बात क्या है ना, अगर वैकेंसी हाल की ही होती तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन जो पुरानी वैकेंसी से निकाला जाता है तो वहाँ छात्र ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं। देखिए आपको बता दें आने वाली वैकेंसी के लिए सभी बच्चे तैयार रहे। देखिए बिहार में एक अच्छा मौका मिल गया जो बच्चे, ठीक है, 9 से 10 में क्या हुआ कि बीएड को टीजीटी लेवल पर मौका मिलता है और बिहार में एक बड़ी वैकेंसी भी चल रही है। बिहार छात्रों को ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, लेकिन जब बात उत्तर प्रदेश की आएगी दोस्तों, यहाँ पर बीएड में क्या हो रहा है, यहाँ पर तो आपको कोई बड़ी वैकेंसी भी फिलहाल देखने को मिली नहीं कि जहाँ पर सीधे सीधे एक एक लाख पदों पर वैकेंसी है। तो यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत है यूपी में, ठीक है। अदर स्टेट में तब भी ठीक है कि उतनी वैकेंसी या उस तरह वैकेंसी आई बिहार में, तो अब क्या यूपी में भी उतनी बड़े स्तर पर कोई वैकेंसी आएगी, एक सवाल यहाँ पर ये भी रहेगा। और दोस्तों आपको बता दें बीपीएससी की जो कट ऑफ जाएगी फाइनल, वो क्या लास्ट टाइम से कम जाएगी कि या ज़्यादा जाएगी? सभी बच्चों के मन में एक ही सवाल है कि सर क्या जो bpsc tre 2.0 की कट ऑफ है वो क्या 1.0 से क्या जाएगी, बड़ी जाएगी कि छोटी जाएगी? देखिए ये या तो ये हो सकता है या तो ये हो सकता है दोस्तों, ठीक है, या तो दोस्तों लास्ट कंडीशन ये हो सकती है इक्वल, क्या हो सकता है बताइए तीनों में से आपको क्या लग रहा है। देखिए आपको बता दें कि इस बार जो बच्चे पेपर में जा रहे हैं उनको पहले से पता है कि पेपर किस तरह का आता है, तो इस बार तैयारी पहले से बेहतर है, तो बराबर तो बिल्कुल नहीं होगी, उससे कम तो नहीं होगी, ज़्यादा ही हो सकती है, ठीक है। भले 19-20 का ही फर्क रहे कि जैसे लास्ट टाइम, ठीक है, 57 गर्ल्स में गया तो हो सकता है इस बार 58 चला जाए, थोड़ा सा ज़्यादा आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा, लेकिन उम्मीद है कि कट ऑफ आपको पिछली बार से ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। तो तैयारी आपकी बेहतर होनी चाहिए, किसी भी प्रकार की कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। आपका दिन शुभ हो।